हेलो फ्रेंड्स, मैं संदीप आप सब लोगों का फिर से एक बार स्वागत करता हूं मेरे इस नए वीडियो में और हमारे टिप चैनल पे। और गाइज आज इस वीडियो में हम cervical Spondylosis, slip disc और sciatica pain, इन तीनों पॉइंट के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाली है। तो गाइज इस वीडियो को पूरा देखिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को ऐसे कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूँ, ऐसा ट्रीटमेंट का प्रोटोकॉल बताने वाला हूँ, जो प्रोटोकॉल या जो ट्रीटमेंट के पॉइंट आप लोगों को अगर cervical Spondylosis है, slip disc है या sciatica pain है तो उसका पेन कम करने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो गाइज अगर sciatica pain हमें होता है, slip disc होता है या cervical Spondylosis होता है, ये जो तीनों पेन हमें होते हैं ये हमारे डिस्क के रिलेटेड होते हैं। तो इस कंडीशन में ये जो पेन होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा होते हैं। अब अगर हम सर्वाइकल की बात करें तो cervical Spondylosis में हमें जो पेन होता है वो नेक एरिया से लेके शुरू होता है और वहाँ से लेके शोल्डर क्रॉस करके एल्बो से होके हमारे फिंगर तक चला जाता है। उसी तरह जब भी हमें slip disc होता है तो उस टाइम जो पेन होता है वो हमारे लोअर बैक से लेके हिप से लेके पैर के पीछे से लेके हील तक चला जाता है। तो दोनों कंडीशन में अगर हमें cervical Spondylosis है या slip disc है तो उन दोनों कंडीशन में हमें पेन की जो इंटेंसिटी होती है बहुत ज़्यादा होती है, हम कुछ भी नहीं कर सकते गाइज, और उस कंडीशन में हमारी हालत बहुत ख़राब हो जाती है। तो काफ़ी बार होता क्या है, जब भी हमें cervical Spondylosis डिटेक्ट होता है या slip disc होता है तो उसके इमीडिएट हमें क्या प्रोटोकॉल फॉलो करना चाहिए, हमें किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, इसके बारे में काफ़ी लोगों को पता नहीं होता, इसलिए काफ़ी बार वो जो पेन होता है वो बढ़ने के बहुत बड़े चांसेस होते हैं। तो गाइज आज मैं आपको ऐसे कुछ पॉइंट्स बताने वाला हूँ, जो पॉइंट अगर आपको cervical Spondylosis का पेन शुरू हो चुका है, आपके नेक से लेके आपके फिंगर तक पेन जा रहा है, या अगर आपको slip disc है और उसकी वजह से आपको sciatica pain हो रहा है, तो ये सारा पेन कम करने में ये पॉइंट आपको बहुत हेल्प करने वाली है। तो गाइज काफ़ी लोगों को ऑलरेडी पता है कि cervical Spondylosis क्या होता है, अगर नहीं पता तो इसके ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बना के हमारे चैनल पे अपलोड कर दिए है। उसी तरह हमने sciatica pain के ऊपर भी काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं, slip disc के ऊपर भी वीडियोस अवेलेबल है। तो आप चैनल में अगर जाओगे, उसके प्लेलिस्ट में जाओगे तो आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे, उसमें बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो गाइज अभी हम ये देखते हैं कि जब हमें cervical Spondylosis का अटैक आ जाता है, जब हमें Neck Pain शुरू होता है, उसके साथ साथ वो पेन हमारे हाथ तक, फिंगर तक चला जाता है, हाथ में नमनेस आना, टिंगलिंग सेंसेशन, पेन, उसके साथ साथ सर्वाइकल में काफ़ी बार लोगों को हेडेक होता है, सर के पीछे बहुत ज़्यादा पेन होता है, काफ़ी बार लोगों को चक्कर जैसा फीलिंग आता है। तो ये सारे cervical Spondylosis के सिम्टम होते हैं। और जो slip disc होता है उसमें क्या होता है, लोअर बैक में बहुत इंटेंस पेन होता है, वो पेन हमारे रेडिएट होकर हमारे हिप से लेके तो साइटिका नर्व को अगर हमारा डिस्क प्रेस कर रहा है तो वो साइटिका नर्व प्रेस होने की वजह से वो पेन लोअर बैक से लेके हमारे हील तक, पैर के पीछे से चला जाता है। तो गाइज जिन लोगों के प्रॉब्लम हो चुका है वही जानते हैं कि ये पेन किस लेवल का होता है। तो गाइज अब अगर मान लो आपको cervical Spondylosis का प्रॉब्लम है या आपका आपको slip disc sciatica का प्रॉब्लम है, तो उस केस में हमें सबसे पहले क्या-क्या स्टेप्स फॉलो करने चाहिए ताकि आपका पेन कम हो जाएगा और आप इस प्रॉब्लम से बाहर आओगे। तो जो सबसे पहला पॉइंट होता है, मान लीजिए आपको cervical Spondylosis का पेन डिटेक्ट हुआ, slip disc आपको हुआ है और आपका पेन नेक से लेके हाथ में जा रहा है सर्वाइकल में, या आपका slip disc में पेन लोअर बैक से लेके नीचे हिल तक जा रहा है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है? जब भी पेन शुरू होता है तो सबसे पहला जो हमारा पॉइंट होता है वो होता है रेस्ट। गाइज, अगर आपको Neck Pain या फिर हाथ में पेन जा रहा है, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, नमनेस, टिंगलिंग, जो भी उसके सिम्टम्स होते हैं सर्वाइकल के, या slip disc या साइटिका के जो भी सिम्टम्स होते हैं वो जैसे ही शुरू हो जाते हैं तो आपको कंपलसरी रेस्ट लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आपको कंप्लीट बेड रेस्ट चाहिए। आप जिस दिन पेन शुरू होता है, बहुत अनबेरेबल पेन होता है, तो आपको कंप्लीटली बेड के ऊपर लेट जाना है सीधा पोजीशन में। आप बिल्कुल भी चलने की कोशिश ना करें, आप बिल्कुल भी झुकने की कोशिश ना करें। cervical Spondylosis में आपको नेक को बिल्कुल झुकाना नहीं होता, बिल्कुल अवॉइड करना होता है। या अगर आपको slip disc या sciatica pain है तो उस कंडीशन में आपको फॉरवर्ड बेंडिंग, मतलब आपको कमर से आगे की तरफ बिल्कुल झुकना नहीं। अगर आप सर्वाइकल में नेक झुकाओगे या slip disc में फॉरवर्ड बेंडिंग करोगे तो आपका पेन बढ़ने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसलिए आपका जो सबसे पहला पॉइंट होता है रेस्ट, आपको कंप्लीटली बेड पे लेट जाना है और चाहे फिर एक दिन हो, दो दिन, तीन दिन तक आपको कंप्लीटली रेस्ट लेना है। जब भी आपको वॉशरूम जाना है, बाथरूम जाना है या कोई इंपॉर्टेंट काम करनी है, उसी टाइम आपको उठ जाना है, बाकी कंप्लीट आपको रेस्ट लेना है। गाइस, जितना आप रेस्ट पे जाओगे उतना आपका नर्व पेन, आपका सर्वाइकल हो या फिर slip disc हो, वो पेन कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। उसके बाद जो दूसरा पॉइंट आता है वो होता है आइसिंग। आप क्या करो, अगर cervical pain आपको शुरू हो चुका है, नेक में बहुत ज़्यादा पेन है, पेन हाथ तक जा रहा है, तो आप नेक एरिया को जहाँ जहाँ आपको पेन फील होता है वहाँ पे थोड़ा आइसिंग करो। या अगर आपको slip disc है, slip disc में आपका लोअर बैक से लेके पेन अगर पैर के पीछे से होके हिल तक जा रहा है तो आप लोअर बैक एरिया में भी थोड़ा आइसिंग करो। क्योंकि जब भी नर्व हमारा प्रेस होता है, चाहे फिर वो नेक में हो या फिर हमारे लोअर बैक में हो, तो वहाँ पे हल्का सा इन्फ्लामेशन आने के चांसेस होते हैं और इन्फ्लामेशन की वजह से वहाँ पे पेन बहुत ज़्यादा होता है। तो उसको आप दो से तीन दिन के लिए आइसिंग करो, आइसिंग से भी आपका पेन कम होने में बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। तो गाइज ये हो गया हमारा फर्स्ट पॉइंट था रेस्ट। आपको दो से तीन दिन के लिए लेट जाना है, बिल्कुल किसी भी आगे झुकना नहीं है, नेक को झुकाना नहीं है, कहीं भी जाना नहीं, वॉकिंग आपको मना है, रनिंग आपको मना है, या बहुत प्रोलॉन्ग सिटिंग, बहुत देर के लिए चेयर के ऊपर बैठना भी आपको मना है, आपको बहुत देर के लिए खड़े होना भी मना है। तो आपको एक ही चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो है रेस्ट, लेट जाना। दूसरा पॉइंट हमने देखा आइसिंग आपको करना है नेक एरिया में और लोअर बैक एरिया में। अगर आपको सर्वाइकल है तो नेक एरिया में, slip disc है तो लोअर बैक एरिया में। इसके बाद जो तीसरा पॉइंट आता है गाइज, उस कंडीशन में आपको क्या करना है, अगर आपको cervical pain है, नेक से पेन शुरू होकर हाथ में जा रहा है, तो उस टाइम आपको सर्वाइकल एक बेल्ट मिलता है, वो यूज करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस। ये बेल्ट आप अगर यूज़ करोगे तो आपके नेक का जो मोमेंट होता है वो रिस्ट्रिक्ट कर देगा और आपके नेक मोमेंट जितना कम होगा उतना आपका पेन कम हो जाएगा।
इसीलिए आप लोग कंपलसरी जो बेल्ट मिलता है सर्वाइकल बेल्ट, उसको लगा के रखिए दो से तीन दिन के लिए, ठीक है। अब इसके अलावा अगर लोगों को Slip Disc है, अगर आपको कमर में पेन हो रहा है, लोअर बैक में पेन हो रहा है और वो पैर में जा रहा है नीचे, तो उस कंडीशन में आपको लंबर सपोर्ट बेल्ट मिलता है, वो लगा के रखना है। अब ये बेल्ट कब लगाना है? जब आप लेटे हो तो उस टाइम आप सर, सर्वाइकल का जो बेल्ट होता है, अगर cervical Spondylosis है और आपको बेल्ट लगाना है तो जब आप लेटे हो तो उस टाइम अगर आपने नहीं लगाया तो भी चलेगा, बट अगर आप वॉशरूम के लिए जा रहे हो, खड़े हो रहे हो, कुछ काम करने के लिए उठ रहे हो, तो उस टाइम आपको कंपलसरी बेल्ट लगाना ज़रूरी होता है। अगर आप लेटे हो तो आपको बेल्ट लगाने की ज़रूरत नहीं, बट अगर आपको Slip Disc है, sciatica pain है, लोअर बैक में पेन है, पैर पेन पीछे पैर में जा रहा है, तो उस टाइम चाहे आप लेटे हो, खड़े हो, कुछ भी करो, उस टाइम बेल्ट को ज़रूर लगा के रखिए, क्योंकि ये बेल्ट हमारे जॉइंट को, लोअर बैक को स्टेबिलिटी देगा और वो पेन कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो ये था हमारा तीसरा पॉइंट, आपको cervical Spondylosis में बेल्ट यूज़ करना है सर्वाइकल, और Slip Disc में लंबर सपोर्ट बेल्ट यूज़ करना है। तो गाइज ये हो गया हमारे तीन पॉइंट। अब हमारा फोर्थ पॉइंट आता है। अब आपको cervical Spondylosis हो या फिर Slip Disc हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो कोई भी ट्रीटमेंट घर पे नहीं करना, कोई भी एक्सरसाइज करने की कोशिश ना कीजिए, कोई भी करने, कोई भी, कोई बोल रहा है कि ये करो वो करो, किसी की मत सुनिए। आप सीधा किसी भी ऑर्थोपेडिक डॉक्टर को जाके मिलिए, या अगर आपके यहाँ पे कोई अच्छा फिजियोथेरेपिस्ट है तो उसको जाके मिलिए, या अगर बहुत ज़्यादा पेन इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा है तो आप किसी स्पाइन सर्जन को भी जाके मिल सकते हो। उनको मिलने के बाद वो क्या करेंगे, आपको कुछ एक्सरे निकालने के लिए बोलेंगे। दूसरी चीज़, अगर उनको लग रहा है तो आपको एमआरआई रिपोर्ट करने के लिए बोलेंगे। जो भी वो बोलते हैं वो फॉलो कीजिए, क्योंकि एक्सरे और एमआरआई के बाद ही पता चल सकता है कि आपकी कौन सी नर्व प्रेस हो रही है, कितना लेवल तक वो प्रेस हो रही है और उसके लिए आपको क्या ट्रीटमेंट देना है। ये ट्रीटमेंट समझने के लिए आपको एक तो एक्सरे करना इंपॉर्टेंट है, या फिर अगर आपको एमआरआई करने के लिए बोला तो एमआरआई करना इंपॉर्टेंट है। तो गाइज आप घर पे बैठे बैठे कहीं भी किसी का भी सुन के कुछ भी ट्रीटमेंट मत कीजिए। आप सबसे पहले किसी भी ऑर्थोपेडिक डॉक्टर या स्पाइन सर्जन को मिलिए, वो आपको अच्छे से गाइड करेंगे कि आपको कौन सा ट्रीटमेंट लेना चाहिए, कौन से रिपोर्ट्स आपको करवाने हैं, उसके बेसिस पे ही आपको क्या ट्रीटमेंट होना चाहिए, कैसा रहेगा, वो आपको गाइड कर सकते हैं। काफ़ी बार ज़रूरत पड़ती है आपको कुछ मेडिसिन लेने पड़ते हैं, एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स होते हैं या फिर जो भी मेडिसिन होते हैं वो आपको सजेस्ट करेंगे, तो उस हिसाब से आप उसको फॉलो कीजिए। या काफ़ी बार उनका जो ट्रीटमेंट होता है उसमें आपको फिजियोथेरेपी लेना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके साथ साथ आप काफ़ी बार फिजियोथेरेपी में आपको ट्रैक्शन बुक लेने के लिए बोलते हैं, और ट्रैक्शन के बाद कुछ ऐसे एक्सरसाइजेस होते हैं जो आपको बहुत ईजी वे में करने होते हैं, वो आपको बोलेंगे, उन्हीं को फॉलो कीजिए गाइज। क्योंकि अगर आपका पेन बहुत ज़्यादा है और विदाउट एनी गाइडेंस अगर किसी को बिना पूछे आपने एक्सरसाइज करना शुरू कर दिया तो शायद आपका पेन बढ़ सकता है। इसलिए घर पे कुछ भी दिमाग मत लगाइए, सबसे पहले रेस्ट लीजिए, आइसिंग कीजिए, उसके बाद आपका जो मैंने बेल्ट बोला है वो लगाने की कोशिश कीजिए जितना हो सके उतना। और फोर्थ स्टेज होता है, आप इमीडिएट किसी ऑर्थोपेडिक डॉक्टर या फिर किसी स्पाइन सर्जन का कंसल्ट कीजिए, वो जो रिपोर्ट्स बोलेंगे वो रिपोर्ट्स लीजिए, उसके बाद जो वो प्रोटोकॉल बोलेंगे, थेरेपी बोलेंगे, उस हिसाब से आपका थेरेपी होना चाहिए। काफ़ी बार मैंने देखा है लोग जब पेन होता है वो किसी डॉक्टर के पास जाते हैं, कोई भी थेरेपी लेना शुरू कर देते हैं, कुछ दिन में उनको फ़र्क आ जाता है, उनका पेन कम हो जाता है। तो लोग क्या करते हैं ना, वो थेरेपी छोड़ देते हैं, वो कंप्लीट नहीं करते। बट ये सबसे बड़ी गलती हम करते हैं। आपको जैसे पेन कम होने लगता है ना, आप उसका ना थोड़ा सीरियसनेस निकल जाता है। आप चाहे पेन जितना भी हो, कम हो, एकदम से निकल गया हो, कुछ भी हो, जितने दिन के लिए थेरेपी बोला है आप उतना दिन पूरा कीजिए, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी चीज़ें होती है। आपका पोस्चर करेक्शन होता है, आपका कोर स्ट्रेंथनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसके साथ साथ आपका मसल का स्ट्रेंथनिंग, मसल का स्ट्रेचिंग, सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। इसलिए जितना भी प्रोटोकॉल आपको बोलते हैं उतना पूरा की पूरा फॉलो कीजिए, उसको बीच में बिल्कुल मत छोड़िए, तब जाके आपका ये प्रॉब्लम है हमेशा के लिए चला जाएगा और आगे प्रॉब्लम आने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। तो गाइज I hope जो भी चीज़ें मैंने आज आप लोगों को बताई आपको पूरी तरह से समझ में आई होगी। तो जो चार पॉइंट मैंने आज आपको बताए, रेस्ट, आइसिंग, बेल्ट का यूज़ करना और तीसरा किसी डॉक्टर को कंसल्ट करना, ये चारों पॉइंट आप फॉलो कीजिए तो देखिए आपका Neck Pain, cervical pain जो होता है या slip disc sciatica pain होता है वो कम होना शुरू हो जाएगा। तो गाइज I hope जो भी चीज़ें मैंने आज आपको बताने की कोशिश की वो आपको पूरी तरह से समझ में आई होगी। अब हम मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में इसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।